नमस्कार दोस्तों, Abhi Farm में आपका स्वागत है। दोस्तों, कई बार होता क्या है कि आपके फार्म में बकरियां स्वस्थ रहने के बावजूद भी कई बार लैट्रिन की समस्या आपको दिखाई देती है, यानी कि स्वस्थ बकरियां भी पतला पैखाना करने लगती है और इससे FARMERS को काफ़ी परेशानी और नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो आज हम इस पर बात करेंगे कि अगर आपकी स्वस्थ बकरियां हैं और वो लैट्रिन की समस्या से भुगत रहे हैं तो इसका उपाय क्या है। तो चलिए बात को ज़्यादा नहीं बढ़ाते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैं आपको बता दूं कि लैट्रिन करने के कई बड़े कारण हो सकते हैं, जिसमें सबसे बड़ा कारण है पीपीआर की। अगर पीपीआर का वैक्सीन आपने नहीं किया है तो वो लैट्रिन करते करते मरने के नज़दीक आ जाती हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में आपकी फार्म की बकरियां मरने भी लगती है। तो इसका उपाय ये है कि आपको सबसे पहले वैक्सीन कर लेना है पीपीआर का। बट आज हम जो बात कर रहे हैं कि पीपीआर करने के बावजूद अगर आपकी नॉर्मल बकरियां लैट्रिन करने लग रही है या पीपीआर के हालत में भी लैट्रिन की समस्या दिखाई दे रही है, तो ऐसे हालात में जो सबसे कारगर तरीका है वो ये है कि आपको अपने बकरियों को दो दिन तक सबसे अलग बांध कर रखना है और उन्हें भूसी, चोकर या फिर अगर आप बैलेंस फीड इस्तेमाल करते हैं वो खिलाइए, लेकिन कम से कम दो दिन तक आपको उन्हें पानी नहीं पिलाना है। अगर आप उन्हें सूखा खाना देते हो, घास नहीं चढ़ने दोगे और साथ में ही पानी नहीं पीने दोगे, तो आपकी जो बकरी में लैट्रिन की जो समस्या है उससे समाधान आपको मिल सकता है 90 परसेंट तक। बट अगर आपकी समस्या कोई और हो तब तो इससे निजात पाना मुश्किल है। तो पीपीआर का वैक्सीन समय से कीजिए और जब लैट्रिन की समस्या दिखाई दे तो उन्हें सूखा खाना दीजिए और पानी से दूर रखिए। शॉर्ट टाइम में ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको किस तरह का हेल्प चाहिए तो डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए।